नमस्कार दोस्तों, इस video में हम डिस्कस करेंगे कि ultikof syrup का उपयोग किन कंडीशंस में किया जाता है, ultikof syrup को कैसे लेना चाहिए और ultikof syrup की वजह से क्या साइड इफेक्ट्स हो सकते हैं। और यह भी डिस्कस करेंगे कि ultikof syrup को लेते समय क्या क्या सावधानियां रखनी चाहिए। ultikof syrup का उपयोग बलगम वाली खांसी को ठीक करने के लिए किया जाता है। ultikof syrup बलगम को पतला करती है और फेफड़ों में जमा बलगम को बाहर निकालने में मदद करती है और खांसी को ठीक करती है। इसके अलावा अस्थमा, ब्रोंकाइटिस और सीओपीडी से पीड़ित व्यक्तियों को भी डॉक्टर ultikof syrup को लेने की सलाह दे सकते हैं। ultikof syrup वायुमार्ग की मांसपेशियों को रिलैक्स करके और फेफड़ों के सांस लेने के रास्ते को चौड़ा करती है। ultikof syrup को लेने के बाद फेफड़ों के वायुमार्ग चौड़े हो जाते हैं, जिसकी वजह से अस्थमा, ब्रोंकाइटिस और सीओपीडी से पीड़ित व्यक्तियों को सांस लेने में आसानी हो जाती है। साइड इफेक्ट्स की बात करें तो वैसे तो ज़्यादातर व्यक्तियों में ultikof syrup की वजह से कोई साइड इफेक्ट्स नहीं होते हैं, लेकिन कुछ परसेंट व्यक्तियों में ultikof syrup की वजह से कुछ साइड इफेक्ट्स हो सकते हैं, जैसे मुंह में सूखापन होना, सिरदर्द होना, घबराहट होना, चक्कर आना, शरीर में थकान व सुस्ती होना, नींद अधिक आना या नींद कम आना, उल्टी आना और उल्टी आने का मन होना, पसीना अधिक आना, दस्त होना, भूख कम लगना, छाती में जलन होना और मुंह के स्वाद में बदलाव होना आदि साइड इफेक्ट्स ultikof syrup की वजह से हो सकते हैं। अब हम डिस्कस करेंगे कि ultikof syrup को कैसे लेना रिकमेंडेड होता है। ultikof syrup को खाना खाने के बाद लेना रिकमेंडेड होता है। आमतौर पर 2 साल से लेकर 6 साल तक के बच्चों को डॉक्टर 2.5 मिलीलीटर ultikof syrup को दिन में 2 से लेकर 3 बार लेने की सलाह देते हैं। 6 साल से लेकर 12 साल तक के बच्चों को डॉक्टर 5 मिलीलीटर ultikof syrup को दिन में 2 से लेकर 3 बार लेने की सलाह देते हैं और 12 साल से अधिक उम्र के व्यक्तियों को डॉक्टर 10 मिलीलीटर ultikof syrup को दिन में 2 से लेकर 3 बार लेने की सलाह देते हैं। ultikof syrup की डोज उम्र, शरीर के वजन और बीमारी की गंभीरता के आधार पर कुछ व्यक्तियों में इससे अलग भी हो सकती है, इसलिए आपको ultikof syrup को आपके डॉक्टर द्वारा बताई गई डोज में ही लेना चाहिए। दोस्तों, अगर आपको video पसंद आ रहा है तो कृपया video को लाइक करना व चैनल को सब्सक्राइब करना न भूलें। अब हम डिस्कस करेंगे कि ultikof syrup को लेते समय क्या क्या सावधानियां रखनी चाहिए। 2 साल से कम उम्र के बच्चों को ultikof syrup को डॉक्टर की सलाह के बिना नहीं देना चाहिए। बलगम को बाहर निकालने के लिए और खांसी को जल्दी ठीक करने के लिए आपको ultikof syrup के साथ साथ हर रोज दिन में 2 से लेकर 3 बार गर्म पानी की भाप लेनी चाहिए, ताकि फेफड़ों में जमा बलगम पतला होकर आसानी से बाहर निकल सके। और इसके अलावा आपको बर्फ व ज्यादा ठंडे पानी का सेवन नहीं करना चाहिए। लगातार ज्यादा लंबे समय तक ultikof syrup को लेना रिकमेंडेड नहीं होता है। अगर आपको ultikof syrup को लेते हुए एक सप्ताह से भी अधिक का समय हो चुका है और आपकी खांसी अभी तक ठीक नहीं हुई है तो आपको डॉक्टर से दोबारा परामर्श लेना चाहिए ताकि आपका डॉक्टर खांसी होने के कारण का पता करने के लिए दोबारा से जांच करवा सके। वैसे ज्यादातर व्यक्तियों में ultikof syrup को लेने के बाद ज्यादा नींद नहीं आती है, लेकिन यदि किसी व्यक्ति को ultikof syrup को लेने के बाद नींद अधिक आती है या चक्कर आते हैं तो ऐसे व्यक्तियों को ड्राइविंग नहीं करनी चाहिए और ऐसी मशीनों पर काम भी नहीं करना चाहिए जिन पर काम करने के लिए अधिक मानसिक सतर्कता की आवश्यकता होती है। ultikof syrup के साथ शराब का सेवन नहीं करना चाहिए क्योंकि ultikof syrup के साथ शराब का सेवन करने की वजह से साइड इफेक्ट्स होने का जोखिम अधिक हो जाता है और नींद आने की समस्या बहुत ज्यादा गंभीर हो सकती है। ब्लड प्रेशर बहुत ज्यादा होने पर और कोई दिल से संबंधित बीमारी होने पर ultikof syrup को बहुत ही सावधानी से दिया जाता है, इसलिए इन कंडीशंस में डॉक्टर की सलाह के बिना ultikof syrup को नहीं लेना चाहिए। अगर किसी व्यक्ति को ultikof syrup या इसके किसी भी इंग्रेडिएंट से एलर्जी है तो ऐसे व्यक्तियों को ultikof syrup का सेवन नहीं करना चाहिए और ऐसे व्यक्तियों को इसके बारे में डॉक्टर को भी बताना चाहिए। ज्यादातर डॉक्टर प्रेग्नेंट महिलाओं और स्तनपान करा रही महिलाओं को ultikof syrup को न लेने की ही सलाह देते हैं, इसलिए प्रेग्नेंट महिलाओं और स्तनपान करा रही महिलाओं को ultikof syrup को लेने से पहले डॉक्टर से परामर्श लेना चाहिए और डॉक्टर की सलाह के बिना प्रेग्नेंट महिलाओं और स्तनपान करा रही महिलाओं को ultikof syrup को नहीं लेना चाहिए। वीडियो को देखने के लिए आपका धन्यवाद। अगर आपको वीडियो पसंद आया तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर लेना और अगर आपका ultikof syrup से संबंधित कोई प्रश्न है तो आप कमेंट करके पूछ सकते हैं।